वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब किस तरह से करना है वो समझ लीजिए। सबसे पहले आपको नाम के सामने लाल अक्षरों में सब्सक्राइब दिखाई देगा, तो वो जो सब्सक्राइब लिखा है उसको आपको टिक करना है। इसके बाद इस तरह से सब्सक्राइब्ड करके लिख कर आ जाएगा। फिर उसके बाजू में जो बेल है वो आइकॉन को आपको प्रेस करना है। आइकॉन को प्रेस करते ही आपको इस तरह का मैसेज आएगा कि you will receive the notification. इसका मतलब है जैसे ही मैं कोई नया वीडियो डालूंगा आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, तो अभी वीडियो को शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आपका मेरे इस चैनल में स्वागत है। तो शुरू करते हैं टॉपिक बेसिक्स इन thermodynamics. चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thermodynamics का बेसिक समझने के लिए हम सिर्फ एक एग्जाम्पल लेने वाले हैं, जिसमें कि वाटर को हम बॉईल करेंगे और उसका वेपराइजेशन करेंगे। तो हमारा वर्क ये रहेगा कि वाटर को वेपराइज करना है। तो चलिए डिस्कस करते हैं अभी। The branch of physical science that deals with relationship between heat and other form of energy is nothing but thermodynamics. अब देखिए, जैसा कि मैंने समझाया आपको, अगर आप वाटर को बॉईल करने के लिए रखते हैं तो सबसे पहले आपको हीट सप्लाई करना पड़ेगा। So let us suppose that Q is the amount of heat supply to boil the water and vaporize it. तो क्या होगा दोस्तों, जैसे ही आप हीट सप्लाई करेंगे वाटर का टेम्परेचर जो है वो धीरे-धीरे बढ़ेगा। तो वाटर का टेम्परेचर चेंज हो रहा है, इसका मतलब है there is change in internal energy, यानी डेल्टा ई। यानी जैसे ही आपने हीट सप्लाई किया, क्या हुआ, there is change in internal energy. और बाद में जैसे ही टेम्परेचर 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंचेगा, वाटर का वेपराइजेशन शुरू हो जाएगा, यानी वर्क जो है वो शुरू हो जाएगा। यानी आप जो हीट सप्लाई करते हैं क्यू का यूटिलाइजेशन दो चीज़ों के लिए होता है। पहला टू चेंज इंटरनल एनर्जी और दूसरा टू डू वर्क। तो इस हिसाब से ये रिलेशन बनता है Q is equal to delta E plus W, जो कि है mathematical expression for first law of thermodynamics. आपने ऑब्जर्व किया होगा कि हम जो अभी डिस्कशन कर रहे हैं that is nothing but relation between heat and other form of energy. तो इस तरह से ये जो ब्रांच है जो कि फिजिकल साइंस की है और इस तरह के रिलेशंस के साथ डील करती है, उसको बोलते हैं thermodynamics.
Thermodynamics समझने के लिए कुछ बेसिक्स पता होना ज़रूरी है। तो सबसे पहले system यानी क्या होता है? तो जिस पार्ट की आप थर्मोडायनामिकली स्टडी करने वाले हैं उसको बोलते हैं system. फॉर एग्जांपल वाटर को वेपोराइज करना है जो कि हमारा वर्क है, तो वाटर जो हुआ उसको बोलेंगे हम system. बाद में वाटर को छोड़ के ये जो पूरा ब्रह्मांड है यानी यूनिवर्स है, इसको हम बोलेंगे surrounding. और system से जो surrounding को सेपरेट करता है वो रियल और इमेजिनरी लाइन, उसको हम बोलेंगे boundary. Now let us discuss types of system. There are three types of system: open system, closed system and isolated system. A system which exchange both matter and energy to the surrounding is known as open system. जैसे अगर आपने वाटर को बॉईल करने के लिए अगर रखा तो क्या होता है, धीरे-धीरे वाटर का अमाउंट जो है वो कम होते जाता है क्योंकि वाटर का वेपराइजेशन होता है। इसका मतलब क्या हुआ, मैटर जो है वो surrounding में जा रहा है, साथ ही में हीट लॉस भी हो रहा है। इसका मतलब system जो है मैटर और एनर्जी दोनों भी क्या कर रही है, एक्सचेंज कर रही है with the surrounding. Second type of system is the closed system. A system which exchange only energy and not matter to the surrounding is known as closed system. अब इसको समझने के लिए समझिए, आपने ये जो बीकर है उसको ढक के रखा हुआ है और उसको आप हीट कर रहे हैं। क्या होगा, वाटर वेपोराइज नहीं होगा क्योंकि आपने उस पर लिड रखा हुआ है, यानी मैटर का लॉस नहीं होगा, लेकिन हीट जो है उसका तो लॉस होना ही है। तो इस तरह से क्लोज system यानी ऐसी system जो कि सिर्फ हीट जो है या एनर्जी जो है वो लॉस करती है पर मैटर जो है वो लूज नहीं होता है। Third type of system is a isolated system. A system which neither exchange matter nor energy to the surrounding is known as isolated system. जैसे देखिए, अगर आपने थर्मोस में अगर चाय रखा तो थर्मोस के बाहर ना तो मैटर जाता है ना तो हीट जाती है, यानी ये जो टाइप ऑफ system है इसको हम बोलेंगे आइसोलेटेड system. दोस्तों, system जो है वो होमोजीनियस या हेट्रोजीनियस भी रह सकती है। होमोजीनियस system यानी जैसा आप जानते हैं, होमोजीनियस का मतलब होता है वेली मिक्स।
तो ऐसे system जहाँ पर केमिकल कंपोजिशन या फिर फिजिकल प्रॉपर्टीज सब जगह सेम है, उसको बोलेंगे हम homogeneous system. So homogeneous system means which contains only one phase. Now what is heterogeneous system? As you know, if there is more than one homogeneous portion within a system, then it is known as heterogeneous system. System जो है वो माइक्रोस्कोपिक या मैक्रोस्कोपिक system भी रह सकती है। Microscopic system, as the name itself indicate, it means very small, that is roughly of atomic dimension, whereas macroscopic system means which is visible to ordinary sense, यानी जिसको आप इजीली देख सकते हैं उसको बोलेंगे macroscopic system. So thank you for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.